अगर आप लोगों का भी जमीन संबंधित कोई भी समस्या है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। अब अगर आप चाहें तो फेसबुक अगर यूज करते हैं तो वहाँ पर सर्च करेंगे COMPUTER KEY99, वहाँ पे जाके भी मैसेज आप कर सकते हैं। देखिए सवाल है यहाँ पे जो है वो है कि जो कृषि भूमि है ना, पैतृक कृषि भूमि का भी दाखिल खारिज करवाना होता है क्या, अगर पैतृक जो है जो है पिताजी नहीं है तो, ठीक है। तो पैतृक देखिए दाखिल खारिज जो होता है ना उसको पहले एक बार समझ लीजिए, ठीक है। आ, शेखर है ना, <clears throat> सिम्मी शेखर जी, तो आप जो है ना दाखिल खारिज पैतृक जमीन का नहीं करवाने का जरूरत है। दाखिल खारिज वो लोग करवाता है जो जमीन जो है, मान लेते हैं आप अपना पैतृक जमीन जिसके पास बेचेंगे उसके पास उस जमीन का रजिस्ट्री का पेपर होगा तो वो आदमी उसका दाखिल खारिज करवाएगा। मतलब जो आपका पैतृक जमीन पे जो आपका नाम था अब वो नाम ना होके जो उसका वो नाम ना होके जो उसका नाम हो जाएगा। हाँ, लेकिन पैतृक जमीन पे जो है आप दाखिल खारिज ना करवा के जमाबंदी अपने नाम से जो है जरूर करवा दें, ठीक है। जैसे कि मान लेते पिताजी नहीं रहे तो आप जमाबंदी आपके नाम से अगर करवा लेते हैं तो आप उसका जो है एक तरह से आपके पास उसका पूरा हंड्रेड परसेंट राइट जो है, जितना जमाबंदी आपके पास आएगा उतना जमाबंदी का राइट जो है, उतना जमीन का राइट आपके पास हो जाएगा। अगला सवाल है कि यहाँ पे उपेंद्र कुमार जी के सर पूछ रहे हैं, अगर सर अगर जमाबंदी नंबर गलत हो गया तो सुधार कैसे होगा। देखिए जमाबंदी गलत नंबर मतलब क्या हो गया, जमाबंदी संख्या जो है वो दिया जाता है, ठीक है। आप वहां पर रजिस्टर पे जाइए और अपना जो है जमाबंदी आपको जो दिया गया है, अगर वो पहले कुछ और था अब कुछ और हो गया, मतलब वो चीज है उसमें। देखिए पुराना पहले जमाबंदी चेंज होना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। जैसे हो सकता है कि पिता का जमाबंदी कुछ और हो गया, या या मान लेते हैं कि और ये हो गया। अब मेन है कि जमाबंदी कहाँ पे गलत हुआ, रसीद में गलत हुआ या ऑनलाइन में गलत हुआ, कहाँ पे गलत हुआ, तो उसका भी सुधार लेकिन होता है, ऐसा नहीं कि नहीं होगा, सुधार बिल्कुल होता है, ठीक है। लेकिन आपके पास पिछला रिकॉर्ड का अगर कुछ ना कुछ प्रूफ रहेगा तभी सुधार होगा। अगला सवाल है कि सर दादाजी ने जमीन 2006 में रजिस्ट्री के की क्रेता दाखिल खारिज नहीं करवाया और दादाजी के पुत्रों का जो है वो एक तरह से वो नाम आ गया, अब जमीन किसकी होगी। हाँ, देखिए एक चीज हम आपको बता देते हैं, दाखिल खारिज वो नहीं करवाया और जो है दादाजी के जो है पुत्रों का नाम आ गया, तो जमीन तो अभी तक जो है उन्हीं का है ना, ठीक है, दादाजी का ही है और अभी अभी उनके पुत्रों का है, कानूनन अधिकार है। अब 2006 में है, दाखिल खारिज अगर करवा लेता है, ठीक है, दाखिल खारिज अगर करवा लेता है तो वहां से माइनस हो जाएगा, इसलिए उसके पास रजिस्ट्री का पेपर है और वो कहीं ना कहीं मान्य मान्य है। हाँ, लेकिन इसमें देखिए फर्जीवाड़ा क्या होता है हम आपको बता देना चाहते हैं। फर्जीवाड़ा होता है, फर्जीवाड़ा ये होता है सौरभ सौरभ जी, फर्जीवाड़ा ये होता है कि जो आपका ये अब आपका नाम है, फिर दोबारा जाके ये जमीन जो है आप बेच सकते हैं, कोई रुकावट नहीं है कानूनन। वहां पे वेरीफाई करेगा अरे जमीन किसके नाम पे है, तो फिर देखेगा हाँ जो बेचने आया उसी के नाम पे है, तो जमीन का टू टाइम रजिस्ट्री हो गया। तो एक आदमी तीन तीन आदमी के पास जमीन बेचता है और ऐसा फर्जीवाड़ा बाहर में बहुत जगह होता है, ठीक है। इसलिए दाखिल खारिज इंपॉर्टेंट है, ये करा लेना चाहिए उस जगह पे, खासकर जरूर करा लेना चाहिए जब हम जो है विक्रेता को अच्छे से नहीं जान रहे हैं, उस समय जरूर कर लेना चाहिए। उस समय वेरीफाई भी अच्छे से कर लेना चाहिए जमीन को, तभी जमीन खरीदना चाहिए। उस पर भी हम जो है वीडियो बनाए हुए हैं, ठीक है, आप जाके उसको देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। अगला सवाल है कि सर एक बिहार सरकार की भूमि है और एक आदमी उसे फर्जी तरीके से रजिस्ट्री कर दिया है, लेकिन कब्जा में मेरा जमीन है, साथ ही बिहार सरकार जमीन के पीछे मेरा प्लॉट है, ठीक है। देखिए, ठीक है, बिहार सरकार जमीन का, देखिए फर्जी तरीके से उसको रजिस्ट्री अगर कर दिया है ना तो सीओ उसका मोटेशन नहीं करेगा और सीओ के पास जो है आवेदन कर दें। आवेदन में ये भी आप लिख दीजिए कि कब्जा मेरा है, ये बहुत चीज मायने रखता है। कब्जा जो आप समझ रहे हैं ना, बिहार जो है सरकार जमीन का कब्जा किसी के अंडर रहना, ये बहुत जो है बड़ी चीज है। तो कब्जा आपके पास है ये भी मेंशन कर दीजिए और आवेदन कर दीजिए, उसको जो है गलत तरीके से रजिस्ट्री कर दिया, उसका जो है मतलब एक तरह से वो दाखिल खारिज ना हो, ये जो है ये सब प्रोसेस जो है मेंशन कर दें। तो रजिस्ट्री कर भी दिया तो उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। रजिस्ट्री में राजस्व का पैसा होता, रजिस्ट्री कभी कोई जमीन का रुकता जल्दी नहीं है, कोई जमीन का रजिस्ट्री हो सकता है, लेकिन उसका दाखिल खारिज हो जाना, उसका रसीद कट जाना, एक किल खारिज हो जाना, उसका रसीद कट जाना एक तरह से वैलिड प्रूफ जो है माना जाता है। अगला सवाल है कि दादाजी ये डिवाइडेड जमीन है ना, कॉलोन चाचा डिवाइडेड नहीं, देने का नाम बहुत मस्त तरीके से आपने लिखा अरुण भगत जी, आ, नहीं ले रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल दादाजी का जमीन अगर चाचा नहीं देना चाह रहे हैं ना तो उसके लिए बंटवारा कर दीजिए ना डीसीएलआर के पास से बंटवारा कर दीजिए, डीसी है ना, सॉरी डीसीएलआर कोर्ट से बंटवारा के लिए कर सकते हैं, सब जज के पास भी से कर सकते हैं, वंशावली बनवा लीजिए और हिस्सा तो देना ही है, दे कैसे नहीं, हिस्सा कोई किसी का नहीं ले सकता अगर वंश में है तो, ठीक है। अगर कानूनन लड़ाई लड़े तो जो बहन है वो भी हिस्सा ले सकती है, तो ये चीज़ है। और आपका तो मान लेते हैं कि अब जनरेशन ही है तो आपका तो हिस्सा लेना हंड्रेड परसेंट बनता ही है। दादाजी के ज़मीन में जो उनके वंशज हैं सबको समान अधिकार होना चाहिए। अगला सवाल है कि सर गैर मजरुआ जमीन मोटेशन सीओ नहीं करे तो क्या करें, इसके लिए प्लीज बताइए वीडियो बना के। जरूर है ना, ये सुमन कुमार जी हम बताएंगे किस तरीके से उसका आगे का प्रोसेस क्या है नहीं है वो हम आपको बताएंगे। लेकिन आप ये समझ लीजिए थोड़ा देर के लिए कि जो ज़मीन है उसका पावर होता है सीओ के पास ही। उसके अलावा भी अगर आपके कब्जे में है और अगर ऐसा कुछ करना, उसके अलावा क्या क्या हो सकता है वो हम जरूर वीडियो बना के जरूर आपको इस अच्छे तरीके से समझा देंगे।
अगला सवाल है कि मेरे परदादा के नाम पे जमीन है और उसी रसीद अभी तक नहीं कटा है और उसका रसीद जो है ना अभी तक नहीं कटा है। मेरे दादा तीन भाई हैं और तीनों के तीन जो है वो पुत्र यानी नौ हुए, अब रसीद कटवाया जाए तो किनके नाम पे कटेगा? ठीक है, यानी मेरे इनका जो है ना क्वेश्चन है कि मेरे परदादा के नाम पे जो है जमीन है, परदादा के नाम पे और रसीद अभी तक जो है नहीं कटा। सबसे पहला काम तो रसीद जो है कटवा लेना पड़ेगा परदादा के नाम से, इनके नाम से। ठीक है, मेरे परदादा तीन भाई थे, तीनों के जो है यानी पुत्र यानी नौ हुए, अब रसीद कटवाया जाए तो किन के नाम पे? नहीं, पहले परदादा के नाम पे रसीद कटेगा। ठीक है, तीनों दादा भी अब नहीं है, है ना, अब वो नौ अगर हुए हैं, अगर वो हैं तो देखिए सबसे पहले जो परदादा है ना, तो परदादा धर्मेंद्र है ना, धर्मेंद्र कुमार सिंह, परदादा के नाम से रसीद तुरंत कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, जिनके नाम से जमीन है तो जमीन का रसीद उनके नाम से कटा सकते हैं। उसके बाद वंशावली बनवा के आपस में अलग अलग कर सकते हैं, आप अपना अलग अलग जो भी है, आप जिस जनरेशन के जिस स्टेज पे हैं आप ये समझ लीजिए। मान लेते हैं परदादा के दादा भी नौ मान लेते हैं नौ है, ठीक है, टोटल नाइन है, तो जितना ये टोटल नाइन मेंबर है वो सारा मेंबर भी अपना अलग अलग चाहे रसीद कटाना कटा सकता, नहीं तो उसका अगले स्टेप में भी जाके जो है जमाबंदी अलग हो सकता है, ऐसा नहीं है। अभी मान लेते हैं ये है, अब दादा के पुत्र ही चाहे सोचेंगे तो सब को, लेकिन आपस में बट में बंटवारा करना पड़ेगा। तो बंटवारा अगर चाहे तो रजिस्ट्री बंटवारा होता है स्टाम्प पे, उसको आप चाहें तो वन थाउजेंड के स्टाम्प पे कर सकते हैं, ये बहुत बेस्ट तरीका होता है। उसके बाद आप इसको online भी कर सकते हैं। online करने के बाद जो है ये आ, वो सारा जो है आपका जमाबंदी कायम हो जाएगा। इसमें सबकी सहमति का जो है जरूरत पड़ता है। अगला सवाल है कि सर सी एस सर्वे का जो है खतियान आर एस सर्वे में दूसरा किसी के नाम पे चढ़ गया तो हम आ, आ, जो हाँ, हमारा होगा। देखिए बिल्कुल काहे नहीं होगा, मतलब जो सर्वे है ना वो अगर आपको लगता है गलत हो गया तो आप उसका जो है सर्वे अधिकारी को दे सकते हैं, नहीं तो एडीएम से जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर मान लेते हैं ज़मीन का खतियान संबंधित कोई भी समस्या है तो आप वहाँ से जो है सर्वे में अगर दिक्कत हो रहा है तो बिल्कुल कर सकते हैं। तो बिल्कुल अगर आपका पुराना रिकॉर्ड सारा सही है तो बिल्कुल आपका जो है वो होगा, क्यों नहीं होगा। अगला सवाल है कि सर मेरा सवाल है कि चार प्लॉट है और जो है वो आप दो प्लॉट ही चढ़ा है, सब ठीक है। नहीं चार अगर प्लॉट है ना, दो प्लॉट के लिए फिर से जो है आप उसके लिए आवेदन करें और फिर से चढ़वा लें तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका केवाला में चार प्लॉट है, मान लेते हैं, है ना, चार अलग अलग प्लॉट है, चार खेसरा है, तो दो चढ़ा है तो आप क्या कीजिए, ये जो दो है ना बाकी उसको उसको जो है online एक बार कर लीजिए, ठीक है। उस बात समझिए, हो सकता है कि आपका डीड नंबर अगर नहीं ले, ठीक है, थोड़ा देर के लिए, तो ऑनलाइन प्रोसेस करने के लिए आपको एक स्टेप तो ऑनलाइन करना ही पड़ेगा, ठीक है। ऑनलाइन करने के समय आप जो है वो पूरा इंफॉर्मेशन सारा डाल के उसमें आप चाहें तो माने एक तरह से एफिडेविट भी लगा सकते हैं, जो भी अपना है, लेकिन सबको सेल्फ करके और दो बाकी जो छूटा हुआ उसको चढ़ा दीजिएगा। हाँ, लेकिन जो कॉपी आपका वो दोनों होगा, जो आपको डिस्प्ले होकर कॉपी मिलेगा प्रिंट आउट, और साथ में जो केवाला का कॉपी है वो भी कर्मचारी और सीओ के पास जरूर जमा कर दें कि ऐसे ऐसे दोनों छूट गया है, तो वो जो है सही हो जाएगा। दिक्कत जमा कर दें कि ऐसे ऐसे दोनों छूट गया है, तो वो जो है सही हो जाएगा, दिक्कत नहीं है वहाँ पे। मोबाइल से जो खतियान निकलता है उसमें मेरा ज़मीन शो करता है, पर मेरे पास उसका कोई प्रूफ नहीं है। देखिए, खतियान पहले निकाल लीजिए और खतियान के अकॉर्डिंग जो है आप रसीद कटा लीजिए। मोबाइल से निकलता है वो बहुत बड़ा प्रूफ है, तो खतियान के अकॉर्डिंग जाके, हाँ, उसके बाद आप जब कार्य जाएंगे कर्मचारी के पास, वहाँ पे इंफॉर्मेशन के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा। आप जाके पूछिए कि इंफॉर्मेशन के लिए हमको अप्लाई करना है, वो देगा, फॉर्म फिल करेगा, कुछ कॉस्ट होता है। उसके बाद जो खतियान है ना, खतियान में जो जिसके नाम से खतियान है उसका जो खाता है, ठीक है, खाता है, वो सारा इन्फॉर्मेशन उस पर भरिए और उसका जो है पूरा इन्फॉर्मेशन निकाल लीजिए। उससे आपको ये पता चलेगा कि अभी वर्तमान स्थिति जमीन का क्या चल रहा है, कब से रसीद कटा, कब से नहीं कटा, क्या पोजीशन है, कौन किसके हाथ में, मतलब जो भी है सारा कुछ इन्फॉर्मेशन में आपको वो वहाँ कर्मचारी के द्वारा एक पेज सारा कुछ आपको लिखित में रूप में मिलेगा। और ये लीगल है और ये एक तरह से रूल है, नियम है ऐसा करने का। तो आप सारा इन्फॉर्मेशन जब निकाल लेंगे ना, तो सारा इन्फॉर्मेशन निकालने के बाद आप देख सकते हैं, और फिर आपके नाम से जो है, आपके या आपके पूर्वज के नाम से जो है उस अकॉर्डिंग आप जो है रसीद कटा सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों का भी कोई भी सवाल है तो कमेंट करके पूछिए, हम वीडियो के माध्यम से जरूर जवाब देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।